हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Ultrasonic testing में Tandemtechnique देखने वाले हैं। तो अगर आप ultrasonic testing के फील्ड में काम करते हैं तो यहाँ पे आप dual element crystal generally use करते होगे, जिसको आप टी आर प्रोब भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये टी आर प्रोब जो है वो एक्चुअली पीच कैच टेक्निक होता है। पीच कैच टेक्निक का यूज़ करके टी आर प्रोब में हम इंस्पेक्शन करते हैं। तो पीच कैच टेक्निक में ही जैसे ये टी आर प्रोब है, वैसा ही दूसरा एक टेक्निक है जिसको Tandemtechnique बोला जाता है। तो Tandemtechnique में इंस्पेक्शन कैसे किया जाता है और उसके अलावा भी यहाँ पे पीच कैच टेक्निक है वो एक्चुअल में कैसे वर्क करता है, और इसमें टी आर प्रोब है, Tandemtechnique है, उसके अलावा एक डेल्टा टेक्निक है। तो इन सब के बारे में हम डिस्कशन करेंगे और लास्ट में मैं आपको ये Tandemtechnique जो है उसका स्पेशली सेटअप कैसे होता है और उसमें इंस्पेक्शन कैसे किया जाता है ये डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा देखिए और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। यहाँ पे आप हमारे चैनल का मेंबरशिप ले सकते हैं, इसके लिए ज्वाइन फीचर का आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने बहुत सारे मेंबर एक्सक्लूसिव वीडियो बनाए हुए हैं जिसमें मेनली NDT level 2 के वीडियो आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे NDT के एडवांस NDT जो होता है उसके भी मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं। यहाँ पे कोड और स्टैंडर्ड के भी जो एक्सेप्टेंस स्टैंडर्ड है उसके भी वीडियो मैंने बनाए हुए हैं। तो ये सब वीडियो का एक्सेस आप ले सकते हैं और मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अल्ट्रासोनिक Tandemtechnique जो है वो कैसे वर्क करता है, इसके पहले हम पीच कैच जो टेक्निक है मेन, ठीक है, इसका पार्ट है एक्चुअली Tandemtechnique। तो पीच कैच कैसे वर्क करता है वो देखेंगे। तो देखिए, ultrasonic Tandemtechnique is type of pitch catch technique where two crystal use for inspection. तो यहाँ पे दो प्रोब का यूज होता है, दो ट्रांसड्यूसर या दो क्रिस्टल आप बोल सकते हैं। तो दो क्रिस्टल का यूज करके यहाँ पे आपको इंस्पेक्शन करना है। तो इसका सेटअप कैसे होता है वो देखेंगे। तो pitch catch technique is an ultrasonic test with transmitting and receiving transducer where the path of the ultrasonic beam is not straight but is reflected one or more times before reaching the receiver. तो यहाँ पे आपका जो प्रोब है उसमें सबसे पहले तो दो प्रोब हो गए, एक ट्रांसमिटिंग और दूसरा रिसीविंग, मतलब कि दो क्रिस्टल होगा और उसका जो पाथ है, मतलब अल्ट्रासोनिक बीम का जो वेव है आपका, उसका path that is not straight, मतलब कि स्ट्रेट नहीं होगा, वो कर्व होगा या फिर एंगल में होगा, आप ऐसा बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एक या एक से ज़्यादा वो, एक से एक से ज़्यादा बार वो रिफ्लेक्ट हो सकता है बिफोर रीचिंग द रिसीवर, मतलब रिसीवर प्रोब के, प्रोब में वो पहुंचेगा उससे पहले एक या एक से ज़्यादा बार वो रिफ्लेक्ट हो सकता है। ठीक है, तो इसका सेटअप हम देखेंगे तब ये पता चलेगा, पर यहाँ पे ये याद रखना है कि दो प्रोब का यूज़ किया जाता है और रिफ्लेक्शन है एक से ज़्यादा बार या एक बार होके आपका रिसीवर जो है वहाँ पे वेव जो है वो पहुँचेगा। Ultra transducer may be on the same surface of the test object with the sound beam bouncing off reflecting surfaces. When the component geometry does not allow a reflection between sender and receiver, the transducer may be located on different surfaces. ठीक है, तो यहाँ पे जनरली ये होता है कि दो जो आपका क्रिस्टल है, ट्रांसमिटिंग एंड रिसीवर क्रिस्टल है, वो एक ही सरफेस, मतलब एक ही आपका जो पार्ट का सरफेस है वहाँ पे रखा जाता है। पर अगर जियोमेट्री यहाँ पे आपको अलाउ नहीं करता है, मतलब जियोमेट्री ऐसा हो कि आप दो प्रोब ना रख सके, तो आप उसको अपोजिट साइड में भी रख सकते हैं। ठीक है, जैसे ये आपका जॉब है जिसका आपको UT करना है, तो जनरली दो क्रिस्टल जो है वो ऐसे रखा जाता है, मतलब एक ही सरफेस पे आपके रखा है। पर अगर ऐसा हो कि आप दो प्रोब एक ही जगह पे ना रख पाए, एक सरफेस पे ना रख पाए, तो इसमें आप ऐसे भी रख सकते हैं, एक प्रोब यहाँ पे है, दूसरा प्रोब आपका यहाँ पे है। ठीक है, तो यहाँ पे अपोजिट साइड में भी प्रोब आप रख सकते हैं, तो वो डिपेंड है कि आपका जियोमेट्री कैसा है। The transducer may must be precisely aligned, usually connected by fixture or holder. तो यहाँ पे ट्रांसड्यूसर जो है उसका अलाइनमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे मैं आपको इसका भी फिगर बताऊंगा। ये जो दो ट्रांसड्यूसर है, सपोज ये ट्रांसमीटर है, ये रिसीवर है सपोज, तो उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ये, ये बहुत ही प्रिसाइज होना चाहिए, तभी आपको डिसकंटिन्यूटी जो है वो बराबर मिलेगा, तभी उसका रिफ्लेक्शन जो है वो यहाँ पे रिसीव होगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसका अलाइनमेंट जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। और ये दोनों प्रोब जो है वो जनरली फिक्सचर या होल्डर जो है उससे कनेक्ट होता है, मतलब इसके कनेक्ट कर देते हैं जिससे वो उसका अलाइनमेंट जो है वो आगे पीछे ना हो। There are several widely used pitch gauge techniques for detecting discontinuities, but we have divided it into three categories. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने तीन कैटेगरी में उसको डिवाइड किया है। जनरली इसमें बहुत सारे टेक्निक होते हैं, डायरेक्ट टेक्निक है, इनडायरेक्ट टेक्निक है, पर यहाँ पे तीन टाइप के मैंने क्लासिफिकेशन किया है। पहला है ड्यूअल एलिमेंट, जिसको आप टी आर प्रोब भी बोलते हो। दूसरा डेल्टा टेस्टिंग टेक्निक है और तीसरा Tandemtechnique है। तो यहाँ पे मैं जो डिस्कशन आज करने वाला हूँ वो Tandemtechnique का डिस्कशन डिटेल में करेंगे। ये दोनों जो है टी आर प्रोब और डेल्टा एलिमेंट, इसका कोई और वीडियो में हम देखेंगे। तो here in this video will discuss about Tandemtechnique. तो देखिए Tandemtechnique जो है that is technique is common pitch catch test that uses two transducer close together on the same material surface. ठीक है, ये याद रखिए, यहाँ पे Tandemtechnique अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें मटेरियल जो है उसमें सेम सरफेस पे आपको दोनों प्रोब रखना है। ठीक है, जो मैंने यहाँ पे बताया, ठीक है, इसी टाइप से आपको सेटअप करना है। इसका फिगर भी मैं आगे आपको बताता हूँ। Sometimes connected together, sometimes connected together on the uh, one acting as a transmitter of an inclined ultrasonic wave and other acting as a passive receiver. ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो ट्रांसमीटर और रिसीवर है वो इंक्लाइन भी हो सकता है। ठीक है, मतलब इंक्लाइन करके उसका एंगल भी आप चेंज करके रख सकते हैं। और कनेक्टेड टुगेदर मतलब इसमें जनरली क्या होता है कि ये आपका जो होल्डर है या फिक्सचर है उससे ये दोनों कनेक्टेड होते हैं। Purpose of the technique is mainly to detect reflectors perpendicular to the surface. तो यहाँ पे ये टेक्निक का मेन पर्पस यही है कि आपको जो रिफ्लेक्टर्स है या मतलब आपका जॉब में जो डिसकंटिन्यूटी है जो परपेंडिकुलर है, सरफेस के परपेंडिकुलर है, वो आपको ढूंढना है। जैसे कि ये आपका वेल्डिंग है, वेल्डिंग का आप ultrasonic testing कर रहे हैं तो वो टाइम पे यहाँ पे इस टाइप का डिफेक्ट है ऐसा वर्टिकल में, मतलब कि आपका सरफेस के परपेंडिकुलर है, ये आपका जॉब का सरफेस है ऊपर का, उसके परपेंडिकुलर ये डिफेक्ट है। ठीक है, तो ये ढूंढना है तो उसके लिए ये Tandemtechnique यूज़ किया जाता है। तो देखिए इसका सेटअप कैसे होता है। तो यहाँ पे दो प्रोब है, एक ट्रांसमीटर प्रोब होगा और दूसरा रिसीवर प्रोब होगा, और ये डायरेक्शन में आपको स्कैनिंग करते जाना है। तो देखिए जब भी कोई डिफेक्ट मिलता है तो क्या होगा, ये आपका यहाँ पे ट्रांसमीटर प्रोब है, ये रिसीवर है, तो वेव यहाँ से ऐसे ट्रांसमिट हो रहा है, तो वर्टिकल ये डिफेक्ट है। ठीक है, तो यहाँ से ऐसे करके वेव जाएगा और ये डायरेक्शन में यहाँ पे रिसीव होगा।
ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस टाइप का डिसकंटिन्यूटी होगा, मतलब ये आपका वॉल है, आपका जो जॉब है उसका सरफेस है, उसके परपेंडिकुलर ये डिफेक्ट है। तो ये पकड़ने के लिए इस टाइप का सेटअप आप यूज़ कर सकते हैं। इसको Tandemtechnique बोला जाता है। इसमें एक इसका जो एक डिसएडवांटेज है वो ये है कि इसमें स्कैटर अल्ट्रासाउंड आपको मिलता है, मतलब कि स्कैटरिंग बहुत ज़्यादा होता है, उसके कारण आपको जो रिफ्लेक्टेड सिग्नल जो यहाँ रिसीवर में मिलता है वो काफ़ी कम होता है। तो ये एक इसका डिसएडवांटेज है। The purpose of the technique is mainly to detect reflectors perpendicular to the surface. ठीक है, तो यहाँ पे सरफेस के परपेंडिकुलर जो भी रिफ्लेक्टर है, मेनली इसमें ट्रांसवर्स क्रैक आपको मिलते हैं। तो वेल्डिंग में ट्रांसवर्स क्रैक ढूंढने के लिए इस टाइप का टेस्टिंग सेटअप आप यूज़ कर सकते हैं। Both probe are move over the surface of the test object and are spaced apart at the fixed distance. Scanning is made for vertically position discontinuities at different depth of the test object depending on the probe spacing. ठीक है, तो यहाँ पे प्रोब का जो स्पेसिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आगे भी आपको बताया। इसके लिए दोनों प्रोब जो है वो फिक्सचर में फिक्स कर दिए जाते हैं, या आप बोल सकते हैं कि इसको होल्ड करके रखा जाता है, जिससे क्या कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है, स्पेसिंग जो है वो यहाँ पे आगे पीछे ना हो। तो सपोज आपका नियर सरफेस डिसकंटिन्यूटी है, ठीक है, जैसे ये डिसकंटिन्यूटी है, ये ढूंढना है, तो आपके प्रोब का डिस्टेंस जो है वो थोड़ा ज़्यादा रहेगा। अभी सेंटर में कोई ऐसा डिसकंटिन्यूटी है, उसको ढूंढने के लिए प्रोब जो है वो आपको थोड़ा नज़दीक रखना पड़ेगा। और नीचे मतलब रूट साइड सपोज वेल्डिंग में डिसकंटिन्यूटी ढूंढना है तो प्रोब का ये जो डिस्टेंस है वो कम रहेगा। ठीक है, तो इस हिसाब से आपको डिस्टेंस जो है वो सेट करना रहेगा और वो फिक्स डिस्टेंस पे आपको स्कैनिंग करना है। ठीक है, तो इस हिसाब से स्कैनिंग किया जाएगा। Often thick wall test object in which there are vertical discontinuities, this technique is used. तो थिक वॉल मतलब कि जिसका थिकनेस ज़्यादा हो, ठीक है, तो उस टाइप का टेस्ट ऑब्जेक्ट है जिसमें वर्टिकल डिसकंटिन्यूटी ढूंढना है, तो उसके लिए ये टेक्निक यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो ये Tandemtechnique जो है, जिसको पिच कैच टेक्निक का ही ये एक पार्ट है, इस तरह से पूरा इसका टेस्टिंग सेटअप होता है। ये वीडियो में हमने ये डिटेल में देखा है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.